हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। नवरात्रों की ढेर सारी शुभकामनाएँ। और आज है तीसरा नवरात्रा और सभी लोग बड़े उल्लास के साथ मना रहे होंगे और मैं भी काफ़ी उल्लास के साथ अपनी नवरात्रि मना रही हूँ। और आप देखिए, आज जो तीसरा नवरात्र होता है उसमें भूरे कलर के कपड़े पहनते हैं, तो मैंने भी इसी कलर के कपड़े पहने हैं। मैंने अपनी लड्डू को भी इसी कलर के कपड़े पहनाए हैं और देखिए तैयार होकर कितने प्यारे लग रहे हैं। तो मैंने भूरे कलर भूरे कलर के कपड़े पहनते हैं तो मैंने वही खुद डाले हैं, वही मैंने अपने लड्डू गोपाल को पहनाए हैं। और इनका पूरा श्रृंगार करने के बाद मैंने इनको बैठा दिया है। और मेरा दरबार भी इसी तरफ लगा हुआ है माता रानी का। और नवरात्रे जो होते हैं बड़े खुशी के दिन होते हैं, ये नौ के नौ दिन ये साल में दो बार आते हैं, मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं। ये वाले नवरात्र मुझे ज़्यादा अच्छे लगते हैं क्योंकि इसमें ना तो ज़्यादा गर्मी होती है और ना ही ज़्यादा सर्दी होती है। और इससे क्या, इससे हमारे फेस्टिवल की भी शुरुआत हो जाती है, सारे जितने फेस्टिवल हैं वो लगातार आने शुरू हो जाते हैं। और इसमें क्या है, जो भी हम चीज़ें अपने घर के लिए या कुछ भी नया खरीदने को इच्छा रखते हैं वो दिवाली में हमारी पूरी हो जाती है, क्योंकि दिवाली पे हम सभी लोग कोशिश करते हैं कि अपने घर में कुछ नया करें, जैसे कि वाइट वॉश कराएं या कुछ भी हम अच्छी अच्छी चीज़ें लेके आएँ अपने घर को डेकोरेशन करने के लिए। बहुत सारी चीज़ें होती हैं हमारी जो हम डेकोरेट करने की सोचते हैं, तो वो हमारी दिवाली पे पूरी हो जाती है, हमें मार्केट में आसानी से वो सब सामान मिल जाता है। और मैंने भी काफ़ी सारी शॉपिंग की है, ऑफलाइन भी और ऑनलाइन भी। ऑनलाइन मेरी बहुत सारी चीज़ें आ भी गई हैं और मैं आपके साथ शेयर भी करूँगी कि मैंने दिवाली की क्या क्या चीज़ें मंगाई हैं। पहले दिन की नवरात्रि की पूजा में काफ़ी समय लग जाता है क्योंकि हमें कलश स्थापना करनी होती है, ज्वारे बोने होते हैं, माता का सुंदर सा दरबार सजाना होता है और माता का प्यारा सा श्रृंगार भी करना होता है। घर के भी काम हो जाते हैं तो बहुत ज़्यादा समय लग जाता है, लेकिन जैसे जैसे हमारे दिन आगे बढ़ते जाते हैं तो हमारा काम बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। नवरात्रों में हमें कोई भी मुश्किल नहीं पड़ती है, बहुत आसान हो जाते हैं हमारे लिए। और जैसे कि नवरात्रों में अक्सर सभी के यहाँ पर दो प्रकार का खाना बनता है, कुछ लोग व्रत रखते हैं, कुछ लोग व्रत नहीं रखते हैं, तो दो प्रकार का ही खाना बनता है। तो मैं यहाँ पे लड्डू गोपाल के भोग की तैयारी करूँगी और माता रानी के भोग की भी तैयारी करूँगी, क्योंकि नौ दिन होते हैं माता रानी के, नौ ही प्रकार का भोजन माता रानी के लिए मैं बनाती हूँ। तो मैं आपको बताती हूँ कि हमें किस किस दिन कौन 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 सा भोग हमें माता रानी को लगाना चाहिए। तो यहाँ पर जो पहला दिन होता है उस दिन माता रानी को देसी घी का भोग लगता है, जिससे हमारे घर की सारी बीमारियाँ खत्म होती हैं। दूसरे दिन बतासे का भोग लगता है, जिससे दीर्घायु मिलती है। और तीसरे दिन दूध दूध का भोग लगता है, जिससे धन की प्राप्ति होती है। और चौथे दिन मालपुए का भोग लगता है, जिससे सुख की प्राप्ति होती है।
और पाँचवें दिन केले का भोग लगता है, जिससे सभी को बुद्धि प्राप्त होती है। और छठे दिन शहद का भोग लगता है, जिससे सौंदर्य की वृद्धि होती है। और सातवें दिन हमें माता रानी को गुड़ का भोग लगाना चाहिए, इससे दुखों का विनाश होता है। और आठवें दिन हमें नारियल का भोग लगाना चाहिए। नारियल कच्चा भी ले सकते हैं, आप कैसे भी ले सकते हैं। तो इससे क्या होता है, मनोवांछित फल मिलता है। और नौवें दिन हमें हलवे, पूरी और चने का भोग लगाना चाहिए, इससे घर में सुख शांति बनी रहती है। तो ये हमारे हो माता रानी के भोग हैं। पूजा करने के बाद भाई अपना भी तो ख्याल रखना है, तो मैंने यहाँ पर केले कट किए हैं और मैं अब इनको एंजॉय करूँगी। पूजा मेरी हो गई थी और घर का सारा काम भी मेरा ख़त्म हो गया है। मैंने आपको बताया था कि हमारे यहाँ पर वाइट वॉश का काम चल रहा है, वो भी करीब करीब हमारा ख़त्म हो चुका है। और अब सुबह के बजे हैं साढ़े दस और काम मेरा सारा हो चुका है। अब मैं थोड़ा सा रेस्ट करूँगी, बच्चे अभी तीन बजे के बाद ही आएंगे, तो तीन बजे तक का टाइम मेरा है, मेरा खुद का। तो मैं इसमें क्या करती हूँ वो मुझे सोचना है। तो मैंने यहाँ पर उठा ली है अपनी डायरी, जिसमें मैं लिखती हूँ अपने घर का सारा जो भी होता है या मेरे मन की जो बातें होती हैं। मैंने यहाँ पे तीन से चार डायरी बनाई हुई है अलग-अलग, जो भी मुझे कुछ भी लिखना होता है वो मैं इस, इनके अंदर लिख देती हूँ। और बहुत अच्छी बात होती है कि हम अपने मन की बात किसी को ना भी बता पाएँ तो एक डायरी में हम अपनी उतार देते हैं, मन हमारा हल्का हो जाता है। तो ये काम मुझे सबसे अच्छा लगता है। और यहाँ पर तीन बजे के बाद ही मेरा काम शुरू होगा। उससे ये जो वक्त होता है मेरा खुद का होता है, वीडियो बनाना, एडिटिंग करना, वीडियो डालना। और मैंने आपको बताया था कि हम पहले नवरात्रि पे मेला देखने के लिए गए थे, तो काफ़ी अच्छा मेला लगा हुआ है। और मैंने मेले से ये वाले इयरिंग्स लिए थे, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। ये ऐसा लग रहा है जैसे मैंने टमाटर लगाए हुए हैं, या फिर आप बोल सकते हो कि एप्पल भी बोल सकते हो। जब हम दिए की बाती को ऊपर करते हैं तो हमारा जो दिया है कभी-कभी बंद हो जाता है। तो मैं यही आपको बताने वाली हूँ कि इसका एक छोटा सा नियम होता है। तो चलिए वीडियो में मेरे साथ बने रहिए और मैं आपको बताती हूँ कि आपको क्या करना है। आइए मेरे साथ। जब हम दिए की बाती ऊपर की तरफ करते हैं तो अक्सर हमारा दिया ना बंद हो जाता है। तो हमें क्या करना है कि पहले से ही, पहले नवरात्रि से ही हमें एक छोटा दिया साइड में रखना है अपना तैयार करके एक माचिस। तो इस तरह से जब भी आप अपनी बाती को ऊपर की तरफ करेंगे तो हमें क्या करना है, अपने इस छोटे दिए को जला देना है। तो हमने दिया जला दिया है और अब हम प्लेकर की सहायता से अपनी जो बाती है उसको ऊपर की तरफ करने की कोशिश करेंगे। आपने देखा होगा जब हम अखंड दिया जलाते हैं तो उसमें छोटे-छोटे ना फूल से बन जाते हैं बाती के चारों तरफ, तो हमें उसी को हटाना होता है। पहले पहले हम उसी को हटाएंगे, उसके बाद हम बाती को ऊपर की तरफ करेंगे। अगर आपका दिया बंद नहीं होता है तो अच्छी बात है, अगर बंद हो जाता है तो कोई भी घबराने की बात नहीं है, आपने दिया जला के रखा हुआ है साइड में। तो अब हमें इस दिए को कैसे बंद करना है, ना तो आपको फूंक मारनी है ना ही आपको हाथ से बंद करना है। इसकी बाती को अखंड दिए के तेल में डालना है और बंद कर देना है, फिर इस दिए को आपको साइड में फिर रख देना है। तो इस तरह से क्या होगा कि आप अपने अखंड दिए की देखभाल भी कर पाएँगे और बाती को बंद होने से भी बचा पाएँगे। और इसके बाद आपको माता रानी से ये ज़रूर प्रार्थना करनी है कि हे माता रानी, हमारे अखंड दिए की रक्षा करना। और मैंने इसके ऊपर एक जाली वाली चलनी ढक दी है। इससे क्या होता है कि पंखा भी चल जाए, कुछ हो जाए तो हमारे दिए बंद नहीं होता है, वो आसानी से जलता रहता है। और ये देखिए मेरे कितने सारे पार्सल आ गए हैं। तो ये मैंने सारे ऑर्डर करके मंगाए हैं। मैंने बताया था ना, मैंने ऑनलाइन बहुत सारी शॉपिंग की है दिवाली की, तो ये सारे ऑर्डर मेरे आ गए। कुछ मैंने नीचे ही चेक कर लिए थे।
क्या आपने अपनी शॉपिंग शुरू कर दी? तो मैंने तो ऑफलाइन भी और ऑनलाइन भी बहुत सारी शॉपिंग की है इस बार। और दिवाली पे मैं नई नई चीज़ें लगाने वाली हूँ घर में और मैं ये वीडियो आपके लिए लेके आऊँगी। लेकिन अभी मैं आपको नहीं दिखा पाऊँगी क्योंकि बहुत सारा काम है और मेरा ऑर्डर फिर से आ गया है और मैंने गेट खोले। हाय राम भाई तो बहुत बड़ा है पार्सल और देखना कितने बड़े बॉक्स के अंदर है, लेकिन मैं इसे ऊपर जाके ही खोल के देखूँगी और आप सबको भी दिखाऊँगी, लेकिन अभी नहीं, अगली वीडियो में मेरे सारी चीज़ें आपके सामने आएँगी कि मैंने क्या क्या मंगाया है। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी तो मुझे कमेंट करके आप सब ज़रूर बताना और नवरात्रि अच्छी तरह से आप लोग भी मनाते रहना, खुश रहना, अपने परिवार के साथ रहना। हैप्पी नवरात्रि।
आज तीसरा नवरात्रा है, ऐसे ही आप सारे नवरात्रि अपने मनाते रहें, सारे फेस्टिवल मनाते रहें, परिवार के साथ खुश रहिए, मस्त रहिए और एंजॉय कीजिए अपने सारे फेस्टिवल।